Uttar Pradesh के कानपुर से बड़ी खबर सामने आई है, जहां सराफा कारोबारियों का 10 करोड़ का सोना लेकर कारीगर फरार हो गया है। बताते चले कि कारीगर ने अपने दो साथियों के साथ मिलकर इस घटना को अंजाम दिया। यह घटना बजरिया थाना क्षेत्र की है, जहां CCTV कैमरा भी लगा हुआ था, जिसमें इस घटना का पूरा वीडियो रिकॉर्ड हुआ है। बताते चले कि इस CCTV फुटेज में आरोपी कारीगर सोना लेकर स्कूटी से फरार होता दिख रहा है। यह वीडियो अब इंटरनेट पर भी वायरल हो गया है। बताते चले कि दरअसल कानपुर में गोल्ड टेस्टिंग और सोना गलाने वाला कारीगर सराफा कारोबारियों का 15 से 20 किलो सोना और करीब 1.5 करोड़ कैश लेकर फरार हो गया है। वहीं मंगलवार देर रात सराफा कारोबारियों के हाथ कारीगर के साथी महेश मस्के का गोल्ड से भरी पेटी ले जाते वक्त वीडियो हाथ लगा है। वहीं महेश स्कूटी से पेटी लेकर जा रहा है। बता रहे चले कि कारोबारियों का अनुमान है कि इस पेटी में गोल्ड भरा हुआ है और ये वीडियो उसके सोना गलाने वाले कारखाने के नीचे लगे CCTV कैमरे में कैद हो गया है। बताते चले कि बेकनगंज सराफा बाजार में मूल रूप से महाराष्ट्र के रहने वाले संपत राव लावटे, पत्नी संध्या लावटे और साले महेश मस्के के साथ सोना गलाने का काम करता था। उसने अपनी फर्म भी रजिस्टर्ड करा रखी थी। वहीं संपत राव अपने कारखाने में गोल्ड टेस्टिंग, पुराने गोल्ड के आभूषणों को गलाने और सोने चांदी के जेवरात बेचने का काम करता था। वहीं संपत राव नील वाली गली में किराए का मकान लेकर परिवार के साथ रहता था। वहीं जानकारी के मुताबिक संपत राव ने 20 साल पहले कानपुर में आकर व्यापारियों के बीच विश्वास बनाया था और इसी विश्वास का फायदा उठाकर उसने व्यापारियों से सोना इकट्ठा किया और कई व्यापारियों से कैश रकम भी ली, जिसके बाद 15 से 20 किलो सोना और करीब 1.5 करोड़ कैश लेकर फरार हो गया है।